मोदी जी राहुल से कह के जल्द से जल्द कढ़ाई से गर्मा गर्म 10 मिर्च पकौड़े निकलवा दो, घर लेके जाऊंगा मिर्च पकौड़े और सबको खिलाऊंगा। लेकिन मोदी जी जब तक आपकी दुकान के मिर्च पकौड़े ना खा लो तब तक मजा ही नहीं आता है। शिवराज सिंह जी पहले तो कढ़ाई से दूर खड़े हो, तुम तो बिल्कुल गरम तेल से भरी हुई कढ़ाई के पास आके खड़े हो जाते हो। गरम तेल की छींट एक आध मुंह पर आ गई आपके तो छाला पड़ जाएगा, पीछे हट के खड़े हो। राहुल जल्द से जल्द शिवराज सिंह जी के 10 मिर्ची पकौड़े निकाल दो। लेकिन शिवराज सिंह जी तुम भी मेरी दुकान से मिर्ची पकौड़े के अलावा कोई और पकौड़ा नहीं खाती हो, कम से कम पालक पकौड़ा खाकर तो देखो, मजा आ जाएगा। योगी जी करछे को तेजी से चलाओ, राहुल मिर्ची पकौड़े कढ़ाई में डाल रहा है। वैसे शिवराज सिंह जी मोदी जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप मोदी जी की पकौड़ा भंडार दुकान के सिर्फ मिर्च पकौड़े खाते हो, कम से कम पालक पकौड़ा खा के देखो, आलू पकौड़ा खा के देखो, कोफ्ता पकौड़ा खा के देखो, मजा आ जाएगा। योगी जी मुझे तो मोदी जी की दुकान के सिर्फ और सिर्फ मिर्च पकौड़े पसंद है। वैसे मोदी जी जब आपने इस दुकान को खोला था तो आप अकेले ही पकौड़े बनाते थे, लेकिन अब आपकी इतनी ज्यादा बिक्री बढ़ गई, आसपास के गांव के लोग आपकी दुकान से पकौड़े लेने के लिए आते हैं। अब आपने तो पकौड़े बनाने के लिए राहुल को और योगी जी को काम पे रख लिया है। शिवराज सिंह जी क्या बताऊं, जब से मेरी ये पकौड़ा भंडार दुकान का स्वाद सबके मुंह पर चढ़ गया है तब से भीड़ जमा रहती है मेरी दुकान पे। पहले मैं दिन भर में मुश्किल से 100 पकौड़े बेचता था तो अकेले ही बना लेता था पकौड़े। अब तो मेरे दिन भर में कम से कम 2000 पकौड़े बिक जाते हैं। अब मैं 2000 पकौड़े अकेले थोड़ी बना सकता था, इसीलिए मैंने योगी जी को और राहुल जी को काम पर लगा लिया। राहुल जी जल्द से जल्द गरम मिर्ची पकौड़े बना के दो शिवराज सिंह जी के लिए। मोदी जी बेफालतू की बात मत किया करो, मेरे दो ही हाथ तो हैं, चार हाथ थोड़ी है। जितनी तेजी से काम करने का है उतनी तेजी से तो काम करूंगा, आप तो आफत मचाए पड़े हो। अरे राहुल भड़क क्यों रहे हो, आफत मैं थोड़ी मचा रहा हूँ, जल्दी शिवराज सिंह जी को है। मोदी जी मुझसे ज्यादा जल्दी करवाओगे, आपकी दुकान से काम छोड़ के खुद की पकौड़ा भंडार की दुकान खोल लूंगा। अब तो मैं पकौड़े बनाना जान गया। और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। वैसे मोदी जी भंडारा करना तो बहुत अच्छी बात है, चलो तुम भंडारा करवा रहे हो, लेकिन इतनी भयंकर ठंड में तुमने भंडारा क्यों करवाया? जनवरी की कड़कती ठंड है, अब सर्दी में हम बिल्कुल कंबल ओढ़ के आए हैं सब लोग। अरे तुमने तो आग के सामने बैठ के अपने आप चावल और छोले बनाए हैं, तुम तो अपने आप को आग के सामने बैठकर, चूल्हे के सामने बैठकर सेकते रहे। हमें देखो कितनी ठंड लग रही है यहाँ आते हुए। भाई राहुल सर्दी हो या गर्मी हो या बरसात हो, अगर तुम्हें भंडारा खाना है तो आना पड़ेगा भाई। मेरे हाथ के बने हुए छोले चावल का आनंद लेना है तो आना पड़ेगा भाई। मैंने तुम सब लोगों के सामने छोले चावल की प्लेट रख दी है, खाना शुरू करो। अरे मोदी जी कैसे खाना शुरू करे, बहुत ठंड है भाई, बहुत ठंड है। मैं तो अपना कंबल लाना भूल गया, तो मैं तो केजरीवाल के कंबल में घुस गया हूँ। और ये क्या तुमने केजरीवाल और मेरे सामने एक प्लेट रखी है, अरे दो प्लेट रखो, मेरी और केजरीवाल दोनों की। अरे ये बात तो मैंने ध्यान ही नहीं दी।
तुम दोनों लोग एक ही कंबल में बैठे हुए हो, इसीलिए मैं समझा एक ही आदमी है। चलो एक प्लेट और दे देता हूँ छोले चावल तुम्हें मैं। अरे लालू जी जाके अपना कंबल लेके आओ, मेरे कंबल में से निकलो। मैं सही से पूरे कंबल को अपने जिस्म पे नहीं लपेट पा रहा हूँ, ठंड लग रही है बहुत। तुम इतनी सर्दी में बिना कंबल के चले कैसे आए? अरे भाई कब खाना शुरू करोगे? ये छोले और चावल ठंडे हो रहे हैं। राहुल, अखिलेश, योगी जी खाओ। भाई मोदी जी कैसे खाएं, मेरा तो कंबल से हाथ निकालने का मन ही नहीं कर रहा है। किस तरीके से खाएं, हाथ कैसे निकालें कंबल में से? आपने ये भंडारा जानबूझकर इस कड़कती सर्दी में रखा है, जनवरी की सर्दी में, जिससे कि खाने वाले लोग ज्यादा खा ही नहीं पाए। योगी जी मैं आपकी बात से 100% सहमत हूँ। अब नीचे प्लेट रखी है और छोले चावल की खुशबू मेरी नाक में आ रही है। मन तो कह रहा है कि खा लूं इसे कैसे भी हाथ निकाल के कंबल से, लेकिन मेरा जिस्म मना कर रहा है। वो कह रहा है ना सर्दी में हाथ मत निकालो। अब बताओ मैं क्या करूं? अरे मोदी जी ऐसा करना, थोड़ा सा छोले और चावल अपने हाथ में लेके मेरे मुंह में दे देना। कैसी बेतुकी बात कर रहे हो, क्या मैं अपने हाथ से सबको खिलाऊंगा? भाई इतनी भी सर्दी नहीं है, माना कि मैंने चूल्हे के सामने बैठ के छोले चावल बनाए, लेकिन अब तो मैं आपके सामने बिना स्वेटर और कंबल के बैठा हूँ। चलो अगली बार भंडारा मैं मार्च में कराऊंगा। भाई लोगों को वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। ये ब्लैक बोर्ड पे मैंने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसका आंसर कौन कौन जानता है? हाथ खड़े करके बताओ। अरे कोई भी हाथ खड़ा नहीं कर रहा है, इसका मतलब किसी को नहीं आता इस क्वेश्चन का आंसर। राहुल तुम नीचे मुंह क्या कर रहे हो, तुम बताओ। अरे योगी सर जी आप हमेशा मुझे से क्वेश्चन का आंसर पूछते हैं, ये मोदी जी भी हैं, अमित शाह जी भी हैं, इनसे को ना पूछा करो। अच्छा ये बताओ, मैंने कल तुम्हारी कॉपी में एक प्रश्न लिख के दिया था कि पानीपत के युद्ध पे प्रकाश डालिए। अरे जवाब में तुमने लिखा है कि मेरे पास टॉर्च नहीं है, कैसे प्रकाश डालूं? और अमित शाह जी हमेशा आप पीछे क्यों बैठते हो ये बताओ। अरे योगी सर जी आप बताओ, सिनेमा हॉल में आगे का टिकट सस्ता होता है, पीछे का महंगा होता है। अरे पीछे टिकट महंगा होता, कोई ना कोई तो वजह होती होगी, इसीलिए मैं पीछे बैठता हूँ। मैंने सोचा शायद पीछे बैठ के अच्छा समझ में आए। बहुत खूब, बहुत खूब अमित शाह जी। और मोदी जी मैंने आपको भैंस के ऊपर निबंध लिखने को कहा था, लिख लाए? अरे योगी जी घर चल के देखो, भैंस के ऊपर निबंध लिख दिया मैंने, यहाँ पर भैंस कैसे लाता? समझा नहीं मैं, क्या कहना चाह रहे हो तुम मोदी जी? अरे योगी जी आपने कहा था भैंस के ऊपर निबंध लिखो, तो मेरे घर में एक भैंस है, उसके ऊपर मैंने चौक से निबंध लिख दिया। जाके देख लो, भैंस के ऊपर निबंध लिखा हुआ मिलेगा, बिल्कुल भैंस के पेट के ऊपर लिखा हुआ है। क्या बात है मोदी जी, तुमने तो गजब कर दिया। और अखिलेश, आ बैल मुझे मार मुहावरे को एग्जाम्पल यानी उदाहरण दे के समझाओ। जैसे मैं आपसे कह दूं आप मुझसे 10 का पहाड़ा सुनो, तो ये आ बैल मुझे मारने वाली बात हो गई, क्योंकि मुझे 2 का पहाड़ा तक याद नहीं है। मैं जबरदस्ती आपसे कहूं कि मुझसे 10 का पहाड़ा सुनो। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया अखिलेश। लालू जी आप आम के आम गुठलियों के दाम, इस मुहावरे का हिंदी में उदाहरण दे के समझाओ। अरे योगी सर जी ये तो बहुत ही आसान है, आप स्कूल की 1 महीने की छुट्टी बोल दो और ऊपर से मेरी भैंस 10 किलो दूध देने लगे, तो मेरे लिए तो डबल फायदा हो जाएगा, आम के आम गुठलियों के दाम।
क्या बात है लालू जी, क्या बात है, ऐसा एग्जाम्पल तो कोई सपने में भी नहीं सोच सकता। ओवैसी जी, आप अंधेरे में तीर चलाना मुहावरे को हिंदी में उदाहरण देके समझाओ।
अभी पिछले साल जो परीक्षा हुई थी उसमें 4 ऑप्शन वाले प्रश्न आए थे। अरे हमें एक भी प्रश्न का जवाब नहीं आता था, 100 के 100 प्रश्न थे, सब में बी में टिक कर दिया। देखो क्लास में सबसे ज्यादा नंबर आए मेरे, अंधेरे में तीर चल गया। भाई लोगों वीडियो क्या करूं योगी जी, जेब से पैसे निकालूं? आपको मेहनत भी करने की जरूरत नहीं है। आपकी जितनी भी गन्ने की फसल है, ऐसी पूरी की पूरी खड़ी फसल को मैं 200 रुपए काउंटल के हिसाब से खरीद लेता हूं। मैं एडवांस 50,000 रुपए दिए देता हूं और बाकी फसल आपकी जब कटती रहेगी और ट्रैक्टर ट्रॉली में भरकर धर्म कांटे पर वजन होकर जो भी वजन बैठेगा उसके हिसाब से पैसा देता रहूंगा। हाँ, 200 रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से मैं गन्ना खरीदूंगा आपका। आपको कहीं पर भी इस गन्ने को शहर ले जाने की जरूरत नहीं है, यहीं पर घर ही पर पैसा आ जाएगा आपका।
लेकिन सेठ जी, मैं अकेले कैसे जवाब दे सकता हूँ? इस गन्ने की फसल को मैंने और मोदी जी ने मिलकर खेत में उगाया है और हम दोनों मिलकर ही इस गन्ने की फसल को बेचेंगे। और वो देखो मोदी जी आ भी गए। मोदी जी अपने गन्ने की फसल को ये खरीदने के लिए व्यापारी आए शहर से, 200 रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से अपना सारा का सारा गन्ना मांग रहे हैं। 50,000 रुपए एडवांस भी दे रहे हैं, बाकी धर्म कांटे से वजन जो तुलता रहेगा उसके हिसाब से पैसा दे देंगे। तो योगी जी अभी तुमने हाँ तो नहीं बोला है? नहीं मोदी जी, मैं आपके बगैर हाँ कैसे बोल सकता हूँ? योगी जी, ये शहर से व्यापारी इसलिए आ रहे हैं अपने गांव में गन्ना खरीदने के लिए क्योंकि इस साल गन्ने का रेट ज्यादा होने वाला है और गन्ना महंगा बिकेगा, इसीलिए अपना लोग शहर में ही ले जाकर गन्ने को बेचेंगे। भाई साहब सेठ जी, आप अपने शहर लौट जाइए, हम गन्ना नहीं बेचेंगे।
देख लो मोदी जी, आपका गन्ना यहीं से जा रहा है, आपको इसे काट कर और भरकर शहर भी ले जाने की जरूरत नहीं है, यहीं पर पैसा सारा का सारा मिल रहा है। एक बार फिर से सोच लो।
सोच लिया भाई साहब, सोच लिया। मैं इस गन्ने को यहाँ पे नहीं बेचूंगा, चीनी मिल में शहर में ले जाकर गन्ने को बेचूंगा। इस बार गन्ने का सरकारी मूल्य ज्यादा मिलेगा। वैसे मोदी जी, अगर आप इस गन्ने को यहीं पे बेच देते तो मैं भी अपना गन्ने की खेती को इन सेठ जी को बेच देता। लालू जी, अगर आपको अपनी फसल गन्ने की बेचना है तो बेच दो इन सेठ जी को, मैं तो फिलहाल शहर में ही चीनी मिल में ले जाकर इस गन्ने को बेचूंगा। वैसे मोदी जी, अगर इस सेठ जी को ये गन्ना बेच देते तो मैं भी गन्ना सेठ जी को बेच देता।
अरे केजरीवाल, मोदी जी जो करते हैं सोच समझ के ही करते हैं। लगता है इस बार गन्ने का मूल्य ज्यादा रहेगा, नहीं तो ये शहर के व्यापारी गांव में गन्ना खरीदने क्यों आते। और भाई लोगों, वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।